लेकिन कई बार मैंने देखा है कि जैसा विश्वास श्रद्धा होना चाहिए वैसा नहीं है, क्योंकि जीवन इतनी, जीवन की परिस्थितियां इतनी कठिन है कि विश्वास होता नहीं। मैं केवल कह दूं कि केवल lalitha sahasranamam कर लो काम बन जाएगा, करते हैं, संख्या करने के बाद फिर देखते हैं हमारा काम क्यों नहीं हो रहा, तो फिर वो ढूंढते हैं कोई और मंत्र दे दो, कोई और मंत्र दे दो। मैं तो एक ही चीज कहती हूँ सच में, एक मंत्र lalitha sahasranamam अपने आप में पूर्ण है। किसी को अगर श्रद्धा है और कोई सिंसियरली कर रहा है और माँ से अगर वो संबंध बना लिया, उसको किसी चीज की कमी नहीं होने वाली। लेकिन मैं देखती हूँ श्रद्धा जैसी होनी चाहिए वैसी नहीं है, तो वो अलग अलग मंत्रों को ढूंढते हैं कि कुछ ऐसा मंत्र दे दो जिससे धन आ जाएगा। तो ठीक है, ये जो अभी जो मंत्र आप लोगों को दिए गए, ये धन की जिसको प्रॉब्लम हो रही है, कहीं ना कहीं काम अटक रहे हैं कुछ कुछ, तो उनके लिए ये मंत्र दिया गया है, धनाकर्षण मंत्र वाराही का। तो ये आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो। सबका अनुष्ठान एक ही होता है, चौदह सौ माला अनुष्ठान, फिर थोड़ा दान पुण्य, और उसका अनुष्ठान के जो बड़े वाले मंत्र की जो दी, विधि दी गई वही अनुष्ठान का विधि है, ठीक है ना। बाकी के उसमें मैंने न्यास व्यास कुछ रखा नहीं है, सिंपल न्यास, क्योंकि मैंने आप लोगों को सिंपल न्यास बता दिया है, बस भावना से, जो भावना से जुड़ा है उसका तो सब काम हो रहा है। जो हजारों टेक्निक कर ले लेकिन भावना में कमी है और थोड़ा भी वो इफ एंड बट है ना कि मेरा काम होगा कि नहीं होगा, तो फिर वहां गड़बड़ हो जाती है। <laughs> फिर वो नहीं पकड़ लेते, हाँ का तो बात ही नहीं, क्योंकि तुम श्रद्धा नहीं। तो इसलिए आप लोगों को धन आकर्षण का भी मंत्र दिया गया, शत्रु से रक्षा का भी मंत्र दिया गया, बड़ा वाला मंत्र भी दिया गया, क्योंकि कई बार लोगों को लगता है छोटा मंत्र में कुछ नहीं ताकत नहीं होगी, बड़े वाले मंत्र में ताकत होगी, तो बड़ा वाला मंत्र भी दे दिया, छोटा मंत्र भी दे दिया। यदि आप मुझसे पूछे पूरे मंत्र में सबसे अच्छा मेरा कौन सा मंत्र है जो मैं करती हूँ, तो मैं उनकी पादुका मंत्र करती हूँ, मैं और कुछ नहीं करती, क्योंकि मुझे माता वार्ताली के चरणों को याद करके उनको नमस्कार करना, उनको बस उनको प्रेम देना, मैं मांगने की अब आदत छूट गई है, तो मैं क्या दूं उनको, तो मैं उनको प्रेम देती हूँ। तो इसलिए हे माता वार्ताली आपके चरणों को प्रणाम है, हे माता वार्ताली आपको चरणों को प्रणाम है, हे माता वाराही आपके चरणों को प्रणाम है। यही वार्ताली वाराही है, यही पीताम्बरा बगलामुखी है। बगलामुखी खड़माला लो तो वाराही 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 की बात होती है, ठीक है। तो ये वही है, तो इनमें को दोनों में कोई अंतर नहीं है, ये आप लोगों को बता दिया। तो शत्रु स्तंभन, तंत्र राजतंत्र, एक तांत्रिक बुक है, ग्रंथ है, उसके अंदर वार्ताली की पूजा, वाराही की पूजा को डिटेल में समझाया गया है। और उनके अंदर 112 मंत्र अक्षर वाला जो मंत्र है, बड़ा मंत्र, वो आप लोगों को अभी दिया है, तो वो हम लोग थोड़ा पढ़ लेंगे प्रैक्टिस के लिए, और बाकी छोटा वाला मंत्र करेंगे। और जो वा, वार्ताली के जो पादुका मंत्र दिए गए हैं, ये यही गुरु मंत्र भी होता है, ठीक है ना। तो जब श्री विद्या क्रम में जब हम चलते हैं तो इनको गुरु मानते हैं हम, गुरु मान करके और फिर हम उस हिसाब से फिर उनकी पूजा करते हैं। तो ये धीरे धीरे अब और जो श्री विद्या में आगे जाएंगे कुछ कुछ और बातें खुलासा होगी। अभी तो केवल तैयार हो जाओ, तैयार कोई है नहीं, इसलिए ना समय लगता है इस पूरे प्रोसेस में, बहुत कुछ है इसके अंदर, इसीलिए श्री विद्या इतना विस्तार में है। और ज़्यादा गुरु लोग फिर पीछे पढ़ते नहीं है, क्योंकि पढ़ते इसलिए नहीं है कि स्टूडेंट्स भी वैसे नहीं मिलते, मेन तो वही बात है, स्टूडेंट भी वैसे नहीं मिलते। मैंने आपको पहले ही कहा, जो श्री विद्या में आया है कम से कम दो साल, तीन साल, चार साल आपको लगना होगा, लेकिन जो आते हैं वो केवल ऐसे ही है बस शॉर्टकट, क्योंकि उनको आदत पड़ी है, कई कई गुरुओं के पास घूम घाम के आते हैं तो उनको आदत पड़ी है शॉर्टकट की। गुरु लोग ऐसे मंत्र देते थे फिर देखते भी नहीं, तो उनको वैसे आदत पड़ी हुई है। अब आ, मेरे पास आप आए हो तो मेरी आदत वैसी नहीं है, तो इसलिए धीरे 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 लगे रहो मेरे साथ, लगे रहो दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, पाँच साल बाद जब अपने आप को देखोगे ना आप कैसे आए थे और आप क्या कितना आपको मिला है, वो आपको पाँच साल बाद ही समझ में आने वाला है। इसलिए लेकिन जैसा मेथड बताया गया वो करते रहो, और एक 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 लेवल पे एक एक बिल्डअप होता जाने वाला है, ठीक है, क्योंकि ये इतना बड़ा ये प्रोसेस है, तो एक लेवल पे एक लेवल पे एक लेवल पे बिल्डअप होने वाला है। तो अभी हम लोग वाराही पर आ गए हैं।